एक छोटी स्माइल और स्ट्रांग विल पावर के साथ aryashaala में आपका स्वागत है। दोस्तों, क्लास नाइन के NCERT Science Chapter 7 में आज हम जीवों में विविधता अर्थात Diversity in living organisms के बारे में स्टडी करेंगे। तो Diversity क्या होता है? तो किसी क्षेत्र में विभिन्न प्रकार के जीवों की उपस्थिति को Biodiversity या biological diversity या फिर जीवों में विविधता कहते हैं। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो हमारे आसपास विभिन्न प्रकार के जीवों की उपस्थिति को Biodiversity कहा जाता है। जीवों में जो अंतर होता है वो छोटे से बड़े स्तर तक का हो सकता है। जैसे अगर हम दो मनुष्य की तुलना करें तो दो मनुष्य की तुलना करेंगे तो क्या होता है कि उनमें सिंपल उसके हाइट या फिर उसके रंग के आधार पर डिफ्रेंशिएट किया जा सकता है। एक बंदर का एक मनुष्य के साथ तुलना किया जाए तो उसमें जो अंतर का लेवल होगा वो थोड़ा ज़्यादा होगा। इसी प्रकार एक मनुष्य का गाय के साथ तुलना किया जाए या फिर एक एनिमल का एक प्लांट के साथ तुलना किया जाए तो उसमें जो अंतर का लेवल होगा वो बड़ा होगा। ठीक है, ग्रेटर लेवल का डिफरेंस पाया जाता है। तो इसीलिए हम बेसिस ऑफ Classification का स्टडी करते हैं। ठीक है, तो what is the basis of Classification? तो इस क्रम में सबसे पहले एक Greek thinker Aristotle ने अपनी व्याख्या प्रस्तुत की। उन्होंने, उन्होंने जीवों के उसके रहने के स्थान यानी कि लैंड, वाटर और एयर के आधार पर डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश की, लेकिन उनका यह जो प्रयास था बहुत ज़्यादा अप्रोप्रिएट नहीं माना गया। क्यों नहीं माना गया, इसे हम कुछ एग्जाम्पल्स के द्वारा समझते हैं। जैसे वाटर में, वाटर में प्लांट्स भी पाए जाते हैं और एनिमल्स भी पाए जाते हैं। एनिमल की भी बात करें तो उसमें सिंग, यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर एनिमल्स पाए जाते हैं, मछली भी पाए जाते हैं, एक व्हेल भी पाया जाता है। ठीक है, तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि उनका यह जो प्रयास था बहुत ज़्यादा अप्रोप्रिएट नहीं माना गया। इसीलिए हमें यह निर्णय करना है कि वह कौन सा विशिष्ट लक्षण है जिसके आधार पर एक बड़े डिवीजन का निर्माण किया जाए। ठीक है, इसके बाद कुछ अन्य लक्षणों के आधार पर उन्हें sub-groups में डिवाइड किया जा सके और फिर से जरूरत पड़े तो उसे और sub-groups में डिफाइड, डिवाइड किया जा सके। इस प्रकार से हमें एक हायरार्की अर्थात पदानुक्रम की प्राप्ति हो जाती है।
उदाहरण के लिए ले तो जैसे एक खास ग्रुप, एक खास कैरेक्टर की बात करें, जैसे ऑटोट्रॉप्स और हेटेरोट्रॉप, तो ऑटोट्रॉप्स यानी कि प्लांट्स हो जाता है और हेटेरोट्रॉप यानी कि एनिमल हो जाता है। अगर हम इसे और डिफ्रेंशिएट करने की कोशिश की तो यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर प्लांट्स और यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर एनिमल्स में डिफ्रेंशिएट यानी कि सब ग्रुप में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमें एक हायरार्की की प्राप्ति हो जाती है। ठीक है, तो आगे पढ़ने से पहले हम इस बात को जानने की कोशिश करते हैं कि हमें किन लक्षणों को समझना होगा। ठीक है, हमें किन लक्षणों को जानना होगा। तो जब हम जीवों के किसी विविध समूह यानी कि कुछ विशिष्ट गुण की बात करते हैं जिसके आधार पर वर्गीकरण की क्रिया करते हैं, तो सबसे पहले हमें यह जानना होता है कि सदस्यों में क्या-क्या समानताएं हैं। ठीक है, सदस्यों में क्या-क्या समानताएं हैं जिसके आधार पर उन्हें एक साथ रखा जा सके। वास्तव में यही उनका लक्षण है और व्यवहार है। दूसरे शब्दों में कहा जाए तो इनका रूप और कार्य होता है। ठीक है, यही फीचर और फंक्शन होता है जिसके आधार पे उसे डिफ्रेंशिएट किया जाता है। तो इस क्रम में जो डिफ्रेंशिएशन की प्रक्रिया होती है वो मुख्य रूप से उसे बहुत सारे आधार पे किया जाता है। जैसे organism जो होंगे वो eukaryotic टाइप होंगे या फिर प्रोकैरियोटिक टाइप होंगे, यानी कि वैसे जीव जिसमें membrane-bound सेल organelles पाए जाएंगे और membrane-bound nucleus पाए जाएंगे। कुछ ऐसे जीव होंगे जिसमें membrane-bound सेल organelles और nucleus नहीं पाए जाएंगे। कुछ जीव ऐसे हो सकते हैं जो यूनिसेलुलर हो सकते हैं, कुछ ऐसे होंगे जो मल्टीसेलुलर होंगे। इसके बाद एक और आधार लिया जाता है कि जो organisms हैं वो अपना भोजन स्वयं बनाते हैं या फिर अपने भोजन के लिए किसी और पे डिपेंडेंट होते हैं। तो इस आधार पे ऑटोट्रॉपिक और हेटेरोट्रॉपिक दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है। ठीक है, इसके बाद हम बात करते हैं Evolution और Classification. ठीक है, तो Evolution और Classification दोनों एक दूसरे से क्लोजली रिलेटेड होता है। ठीक है, तो इसमें आगे बढ़ने से पहले हम पहले Evolution के बारे में चर्चा करते हैं। Evolution क्या होता है?
तो नेचुरल सिलेक्शन की प्रक्रिया द्वारा स्पीसीज के characteristics में परिवर्तन को Evolution कहा जाता है। ठीक है, इसे समझने की कोशिश करते हैं। मानते हैं एक जीव है, ठीक है, समय के साथ क्या हुआ, क्लाइमेट में कुछ परिवर्तन आ गया, इन्वायरमेंट में कुछ परिवर्तन आ गया, तो अब इस जीव को सर्वाइव करने के लिए अपने अंदर भी कुछ परिवर्तन लाना पड़ेगा। ठीक है, मान लेते फिर से क्लाइमेट में परिवर्तन आ गया, तो फिर से इस जीव में कुछ परिवर्तन लाना होगा ताकि वो सर्वाइव कर सके। तो इसी क्रिया को क्या कहा जाता है, Evolution कहा जाता है। तो Evolution और Classification, ठीक है, Evolution और Classification एक दूसरे से क्लोजली रिलेटेड क्यों होता है, इसे अब समझने की कोशिश करते हैं। तो Evolution में हमने क्या देखा कि जैसे जैसे क्लाइमेट और इन्वायरमेंट में परिवर्तन आता है वैसे वैसे जीव में भी परिवर्तन आता है। यानी कि जो प्रारंभिक जीव होगा वो सिंपल टाइप ऑफ होगा, और जो पुराना, जो नया जीव होगा, जो नया जीव होगा वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स टाइप होगा। क्यों कॉम्प्लेक्स हो, कॉम्प्लेक्स होगा? क्योंकि इन्वायरमेंट और क्लाइमेट में जो परिवर्तन हुआ उसे एडजस्ट करने के लिए वो अपने अंदर कुछ परिवर्तन लाता है, यानी कि थोड़ा कॉम्प्लेक्स टाइप ऑफ स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन करता है। ठीक है, यानी कि स्पष्ट रूप से हम कह सकते हैं कि Evolution और Classification एक दूसरे से रिलेटेड होता है। Evolution का सबसे पहले स्टडी किसने किया था? Charles Darwin ने किया था। Charles Darwin में, Charles Darwin ने 1859 में अपना एक बुक प्रस्तुत किया था, the origin of species. इसमें इन्होंने Evolution के बारे में चर्चा की थी। ठीक है, आगे हम थोड़ा जानने की कोशिश करते हैं कि हम Biodiversity का स्टडी क्यों करते हैं। तो जो ऑर्गेनिजम्स हैं, ऑर्गेनिजम्स इन्वायरमेंट को प्रभावित करते हैं और इन्वायरमेंट जो होता है वो ऑर्गेनिजम्स को प्रभावित करते हैं, यानी कि दोनों म्यूचुअली एक दूसरे को इफेक्ट करते हैं। ठीक है, तो किसी कारण से अगर Biodiversity में परिवर्तन आएगा तो निश्चित रूप से इन्वायरमेंट में भी परिवर्तन आएगा। ठीक है, और इन्वायरमेंट में जब परिवर्तन आएगा तो Biodiversity भी प्रभावित होगा। तो दोनों को, दोनों में बैलेंस बनाने के लिए क्या किया जाता है कि Biodiversity का स्टडी किया जाता है और उसे मेंटेन रखने की कोशिश की जाती है। ठीक है, थोड़ा हम ये भी समझ लेते हैं कि जो Diversity है वो पृथ्वी के किस पार्ट पर ज़्यादा पाया जाता है। तो ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी पर 10 मिलियन स्पीसीज पाए जाते हैं। अभी तक उसमें से 1 टू 2 मिलियन स्पीसीज का हमें ज्ञान प्राप्त है। ठीक है, सबसे ज़्यादा जो Biodiversity पाया जाता है वह ह्यूमिड ट्रॉपिक रीजन्स में पाया जाता है। ह्यूमिड ट्रॉपिक रीजन कहाँ होता है? तो between Tropic of Cancer and Tropic of Capricorn, यानी कि पृथ्वी में जो पृथ्वी पर जो कर्क रेखा और मकर रेखा है उस दोनों के बीच के क्षेत्र में ह्यूमिड ट्रॉपिक रीजन पाया जाता है और वहाँ पे बहुत ज़्यादा Biodiversity पाया जाता है। ऐसा माना जाता है कि पृथ्वी पर पाए जाने वाले जीवों का 50% Brazil, Colombia, Ecuador, Peru, Mexico, Zaire, Madagascar, Australia, China, India, Indonesia और मलेशिया में पाया जाता है। ठीक है, आगे हम बात करते हैं हायरार्की की। Hierarchy of classification of group. तो ऊपर हमने स्टडी किया था हायरार्की क्या होता है कि जैसे मान लेते हैं कि कुछ खास characteristics है उसके आधार पे एक जीव को जीव को दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया गया। बाद में कुछ ऐसे कैरेक्टर्स हैं जिसके आधार पे इसे फिर से डिफ्रेंशिएट किया गया, इसे फिर से डिफ्रेंशिएट किया गया, फिर इसको डिफ्रेंशिएट किया गया, तो इस क्रिया को हायरार्की कहा जाता है। ठीक है, तो हायरार्की की क्रिया जो है, हायरार्की का अध्ययन टाइम टू टाइम अलग अलग साइंटिस्ट के द्वारा किया गया। जैसे अर्नेस्ट हकेल के द्वारा 1894 में, रॉबर्ट विटेकर के द्वारा 1969 में, ठीक है, इन सब के द्वारा हायरार्की का स्टडी किया गया। हम जो स्टडी करते हैं मुख्य रूप से विटेकर द्वारा दिया गया फाइव किंगडम Classification का स्टडी करते हैं। तो विटेकर का जो फाइव किंगडम Classification था उसमें हम क्या-क्या स्टडी करते हैं, तो विटेकर ने जो ऑल लिविंग थिंग्स है उसे पांच भागों में डिफ्रेंशिएट किया। किसमें? मोनेरा, प्रोटिस्टा, फंगी, प्लेंटी और एनिमेलिया। ठीक है, तो उन्हें जो डिफ्रेंशिएट करने का आधार था वो क्या क्या था? Cell structure, mode and source of nutrition, body organisation. ठीक है, इन तीन बातों के आधार पर उन्हें डिफ्रेंशिएट किया गया। जो मोनेरा है तो मोनेरा दो प्रकार का होता है, आर्कीबैक्टीरिया और यूबैक्टीरिया। यानी कि एकदम प्रारंभिक टाइप का, यानी कि एकदम लेस डेवलप्ड जो होता है बैक्टीरिया उसे आर्कीबैक्टीरिया कहा गया, और जो थोड़ा वेल डेवलप्ड होता है उसे यूबैक्टीरिया कहा गया। ठीक है, आर्की मतलब प्रारंभिक होता है और यू मतलब वेल डेवलप्ड होता है। ठीक है, यू मतलब विकसित।
अगर हम sub-groups की बात करें तो sub-groups यानी कि जो किंगडम होता है, यानी कि फर्स्ट ग्रुप जो होता है वो किंगडम कहलाता है, सबसे बड़ा ग्रुप जो होता है वो किंगडम कहलाता है। किंगडम को फाइलम, जब एनिमल की बात करते हैं तो फाइलम, और जब प्लांट की बात करते हैं तो डिवीजन। ठीक है, किंगडम को फाइलम या डिवीजन में डिफ्रेंशिएट किया जाता है, फाइलम या डिवीजन को क्लास में डिफ्रेंशिएट किया जाता है, क्लास को ऑर्डर, फैमिली, जीनस और स्पीसीज में डिफ्रेंशिएट किया जाता है। ठीक है, स्पीसीज क्या होता है? तो जीवों का ऐसा समूह जो ब्रीडिंग की क्रिया प्रस्तुत करती है। ठीक है, एक दूसरे एक दूसरे से मैटिंग कर सके और उनसे जो संतान उत्पन्न हो उसमें भी मैटिंग की क्षमता अवेलेबल हो। जीवों के ऐसे समूह को क्या कहा जाता है? स्पीसीज कहा जाता है। अब हम विटेकर के फाइव किंगडम Classification में सबसे पहले मोनेरा के बारे में स्टडी करते हैं। ठीक है, तो मोनेरा में क्या क्या characteristics पाए जाते हैं? तो they do not have definite nucleus and organelles, उनमें डेफिनेट स्पष्ट nucleus और सेल organelles नहीं पाए जाते हैं। यह मल्टीसेलुलर की प्रक्रिया शो नहीं करता है। ठीक है, इसमें सिर्फ यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म्स पाए जाते हैं। They show diversity based on many other characteristics. ठीक है, कुछ और characteristics है। Some of them have cell wall, कुछ ऐसे हैं जिसमें सेल वॉल पाए जाते हैं और कुछ ऐसे होते हैं जिसमें सेल वॉल नहीं पाए जाते हैं। कुछ ऐसे होते हैं जो ऑटोट्रोपिक होते हैं यानी कि स्वपोषी होते हैं, कुछ ऐसे होते हैं जो हेटेरोट्रोपिक होते हैं। इस ग्रुप में क्या क्या पाए जाते हैं? तो bacteria, blue green algae, cyanobacteria और माइकोप्लाज्मा। नेक्स्ट है प्रोटिस्टा। तो प्रोटिस्टा को कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं? तो इसका जो Classification का आधार है वो क्या है? सबसे पहले होता है कि ये यूनिसेलुलर और eukaryotic टाइप ऑफ organism होते हैं। ठीक है, ये यूनिस यानी कि एक सेल से बने होते हैं और इसके जो सेल्स होते हैं इनमें वेल डेवलप्ड nucleus और सेल organelles पाए जाते हैं। इसमें कुछ अपेंडेजेस पाए जाते हैं। अपेंडेजेस क्या होता है कि जो एक्स्ट्रा बॉडी पार्ट्स होते हैं, जैसे अगर हम अपने बॉडी की बात करें तो हमारे बॉडी में जो हैंड्स हैं और लेग्स हैं, फीट्स हैं, तो ये सब क्या होता है? अपेंडेजेस कहलाते हैं। ठीक है, बॉडी से निकला हुआ पार्ट।
तो इसमें दो प्रकार का अपेंडेजेस पाया जाता है, सिलिया और फ्लैजेला। ठीक है, सिलिया क्या होता है? हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है और इनमें ये प्रवृत्ति होती है कि जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं इन सब में कोऑर्डिनेशन नहीं होता है, यानी कि एक सिलिया, एक जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर है किसी और डायरेक्शन में और दूसरा किसी और डायरेक्शन में मूव कर सकता है। लेकिन जो फ्लैजेला होता है उसमें भी हेयर लाइक स्ट्रक्चर होता है, लेकिन उन सब में एक कोऑर्डिनेशन होता है, यानी कि सभी का जो मूवमेंट होता है एक ही डायरेक्शन में होता है। ठीक है, इसमें भी दो गुण होता है, ऑटोट्रोपिक और हेटेरोट्रोपिक। ठीक है, एग्जाम्पल है algae, diatoms and protozoa. Next है फंगी। तो फंगी के characteristics की अगर हम बात करें तो क्या होता है, हेटेरोट्रॉपिक और eukaryotic इन नेचर होता है। ये जो होता है हेटेरोट्रॉपिक इन नेचर होता है। तो हेटेरोट्रॉपिक का जो नेचर होता है इसमें दो प्रकार का पाया जाता है, एक सेप्रोट्रॉप्स का नेचर होता है और कुछ में पैरासाइट्स का नेचर होता है। तो सेप्रोट्रॉप और पैरासाइट को समझते हैं। सेप्रोट्रॉप का मतलब होता है कि वैसे ऑर्गेनिज्म जो सड़े गले पदार्थों से अपना भोजन प्राप्त करते हैं, ठीक है, डिकेइंग ऑर्गेनिक मटेरियल से अपना भोजन प्राप्त करते हैं तब उसे सेप्रोफाइट्स कहा जाता है। और जो अदर लिविंग थिंग्स से अपना भोजन प्राप्त करते हैं उसे पैरासाइट कहा जाता है। ठीक है, many of them have capacity to become multicellular organisms at certain stage of their life. उसे अपने जीवन के कुछ स्टेजेज में मल्टीसेलुलर organisms की प्रवृत्ति भी गेन करते हैं। इसमें कुछ सेल वाल पाया जाता है, सेल वाल जो होता है वो काइटिन का बना होता है। ठीक है, एग्जाम्पल है ईस्ट, मोल्ड्स और मशरूम। कुछ जो फंगस है, कुछ फंगस ऐसे होते हैं जो म्यूचुअली डिपेंडेंट रिलेशनशिप प्रस्तुत करते हैं। तो किसके साथ म्यूचुअली डिपेंडेंट रिलेशनशिप प्रस्तुत करते हैं? तो फंगी जो होता है वो अलगी के साथ म्यूचुअली डिपेंडेंट रिलेशनशिप प्रस्तुत करते हैं। तो थोड़ा समझ लेते हैं म्यूचुअली डिपेंडेंट रिलेशनशिप क्या होता है। दो जीव हैं, दोनों एक दूसरे से फायदा उठाते हैं। ठीक है, तो अलगी और फंजाई जो होता है तो क्या होता है कि अलगी जो होता है वो फोटोसिंथेसिस की क्रिया करती है। तो फोटोसिंथेसिस की क्रिया के द्वारा क्या होता है, ये भोजन बनाता है और फंगस का शरीर बड़ा होता है। तो इसमें क्या करता है, जो अलगी होता है वो भोजन प्रदान करता है और फंगस जो होता है वो रहने के लिए स्थान देता है। ठीक है, नेक्स्ट है प्लांटी। तो प्लांटी क्या होता है? सबसे पहले ये मल्टीसेलुलर और eukaryotic इन नेचर होता है, इसमें सेल वॉल होता है, ये ऑटोट्रोपिक यानी कि स्व स्वपोषी होता है और ये जो ऑटोट्रोपिक नेचर होता है वो फोटोसिंथेसिस की क्रिया के द्वारा करता है। ठीक है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के द्वारा प्लांट्स जो होता है अपना खुद का भोजन बनाता है। नेक्स्ट है एनिमेलिया। एनिमेलिया क्या होता है? यह भी मल्टीसेलुलर और eukaryotic type of living things होते हैं, इसमें सेल वॉल नहीं पाए जाते हैं। ठीक है, सेल वॉल नहीं पाए जाते हैं और ये हेटेरोट्रोपिक इन नेचर होता है। ठीक है, तो प्लांट्स और एनिमल्स में जो मेन डिफरेंस होता है, प्लांट्स में सेल वॉल पाया जाता है, एनिमल्स में सेल वॉल नहीं पाया जाता है। जो प्लांट्स होते हैं वो ऑटोट्रॉपिक इन नेचर होते हैं और एनिमल जो होते हैं वो हेटेरोट्रॉपिक इन नेचर होते हैं। ठीक है, थोड़ा हम इसको फिर से एक बार समझ लेते हैं कि हमने क्या-क्या स्टडी किया। ठीक है, तो क्या-क्या स्टडी किया हमने? जो ऑर्गेनिजम्स है, ऑर्गेनिज्म दो मुख्य रूप से दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किए जाते हैं, प्रोकैरियोटिक और eukaryotic. जो प्रोकैरियोटिक होते हैं वो सिर्फ यूनिसेलुलर होते हैं और उसमें मोनेरा पाया जाता है। जो eukaryotic होते हैं वो दो दो प्रकार के पाए जाते हैं, या तो यूनिसेलुलर होगा या फिर मल्टीसेलुलर होगा। यूनिसेलुलर जो होता है उसमें प्रोटिस्टा पाया जाता है और मल्टीसेलुलर जो होता है उसे फिर से दो सब ग्रुप में डिफ्रेंशिएट किया जाता है। ठीक है, क्या क्या? वैसे जिसमें सेल वॉल पाए जाते हैं और दूसरा जिसमें सेल वॉल नहीं पाए जाते हैं। जिसमें सेल वॉल पाए जाएंगे उनमें प्लांट्स और जिसमें सेल वॉल नहीं पाए जाएंगे उसमें एनिमल होता है। तो जिसमें सेल वॉल नहीं, जिसमें सेल वॉल पाए जाते हैं उसे दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है। ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसमें फोटोसिंथेसिस की क्रिया नहीं होती है और एक ऐसे जिसमें फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है। जिसमें फोटोसिंथेसिस की क्रिया होती है उसे प्लांटी कहा जाता है और जिसमें फोटोसिंथेसिस की क्रिया नहीं होती उसे फंगी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट है प्लांटी ग्रुप। तो प्लांटी सब ग्रुप में क्या होता है, इसको तीन लेवल में Classification किया जाता है। फर्स्ट जो लेवल होता है Classification का वो क्या होता है कि उसका जो बॉडी पार्ट्स होता है वेल डिफ्रेंशिएटेड है या फिर नहीं है, उसके जो बॉडी पार्ट्स है वो वेल डिस्टिंक्ट है या फिर नहीं है। यानी कि जो प्लांट्स हैं उनमें रूट, स्टेम और लीफ तीनों डिफ्रेंशिएट है या फिर नहीं है। लेवल टू जो होता है उसमें इस बात पे अध्ययन किया जाता है कि उसमें प्लांट और अदर सबस्टांस को ट्रांसपोर्ट करने के लिए कुछ टिश्यू अवेलेबल है या फिर नहीं है, ठीक है, यानी कि वेस्कुलर टिश्यू अवेलेबल है या फिर नहीं है। थर्ड जो होता है वो एबिलिटी टू बियर सीड, ठीक है, उसमें जो सीड है वो फ्रूट के अंदर है या फिर नहीं है, ठीक है, यानी कि तीन लेवल पे प्लांटी का डिफ्रेंसिएशन किया जाता है। तो प्लांटी सब ग्रुप जो है उसे डिफ्रेंशिएट करने के लिए सबसे पहला जो होता है होता है थैलोफाइटा। थैलोफाइटा जो होता है वो क्या होता है कि इसमें वेल डिस्टिंक्ट बॉडी ऑर्गन्स नहीं पाए जाते हैं, जैसे उसमें रूट, स्टेम और लीफ स्पष्ट रूप से नहीं पाया जाता है। उसमें जो जीव होता है वो थैलस टाइप का होता है, यानी कि उसमें रूट, स्टेम और लीफ नहीं पाया जाता है। The plants of this group commonly called algae, ठीक है, उसमें मुख्य रूप से अलगी पाया जाता है। यह प्रीडोमिनेंटली एक्वेटिक इन नेचर होता है, यानी कि यह जलीय जीव होता है। अगर इसका एग्जाम्पल देखा जाए तो स्पाइरोगाइरा, उल्फा, ठीक है, कारा, इलोथ्रिक्स, ये सब इसका एग्जाम्पल है। नेक्स्ट है ब्रायोफाइट्स। तो ब्रायोफाइट्स को एम्फीबियन ऑफ प्लांट किंगडम भी कहा जाता है। एम्फीबियन कहने का मतलब क्या होता है कि वो ऐसे लिविंग थिंग्स जो वाटर और लैंड दोनों में रह सके। इसमें क्या होता है, अगर फर्स्ट लेवल की बात की जाए तो इसमें रूट, स्टेम और लीफ नहीं पाया जाता है, लेकिन उस तरह का स्ट्रक्चर पाया जाता है, ठीक है। वेल डेवलप्ड रूट, स्टेम और लीफ नहीं होता है, लेकिन उसके जैसा, यानी कि leaf like and stem like structures पाया जाता है। There is no specific tissue, यानी कि इसमें वेस्कुलर टिश्यू नहीं पाया जाता है, ठीक है, इसमें कोई वेस्कुलर टिश्यू नहीं पाया जाता है। एग्जाम्पल की बात करें तो मॉस और मार्केंसिया। नेक्स्ट है टेरिडोफाइटा। तो टेरिडोफाइटा जो होता है यह ऐसा ग्रुप है जिसमें वेल डिफरेंशिएटेड रूट स्टेम और लीफ पाया जाता है, ठीक है, रूट स्टेम और लीफ पाया जाता है। इसमें वाटर एंड अदर सबस्टांस को कंडक्ट करने के लिए वेस्कुलर टिश्यू पाया जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल इसका है मार्सेलिया, फर्न एंड हॉर्सटेल। आगे है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन। तो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के आधार पे इसे क्रिप्टोगैम्स और फेनरोगैम्स दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है। प्लांट्स को उसके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के आधार पर क्रिप्टोगैम्स और फेनरोगैम्स दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है। तो वैसे प्लांट्स, वैसे प्लांटी किंगडम्स के पार्ट्स जिसमें हिडन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स होंगे उसे क्रिप्टोगैम्स कहा जाता है, और जिसमें सीड पाया जाता है, जिसमें वेल डिफ्रेंशिएटेड रिप्रोडक्टिव पार्ट पाया जाता है और अल्टीमेटली जिसमें सीड पाया जाता है उसे फेनरोगैम्स कहा जाता है। क्रिप्टो का मतलब होता है हिडन, ठीक है। सीड क्या होता है? तो सीड जो होता है, seed seeds are result of sexual reproduction process, ठीक है। जब किसी जीव में, खासकर प्लांट्स में, जब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन की प्रक्रिया होती है तो उससे क्या होता है, सीड का फॉर्मेशन होता है। सीड क्या होता है, इसमें एक एम्ब्रियो, एक संरचना होता है जिसे एम्ब्रियो कहा जाता है। एम्ब्रियो क्या होता है, फूड के स्टोरेज का काम करता है, ठीक है। जैसे सीड्स जो होता है वो क्या होता है, सीड्स को सुखा के हम स्टोर करते हैं, लेकिन जैसे ही उसे पानी मिलता है यानी एक फेवरेबल कंडीशन मिलता है तो क्या होता है, उसमें जर्मिनेशन की यानी कि अंकुरित होने की क्षमता आ जाती है। तो क्यों होता है, क्योंकि उसमें एक एम्ब्रियो होता है और इसी एम्ब्रियो में फूड हो, स्टोर्ड होता है और जैसे ही फेवरेबल कंडीशन मिलता है वो फिर से नया प्लांट का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। तो इस तरह से हम कह सकते हैं कि जो प्लांट किंगडम्स है उसे दो पार्ट का, दो पार्ट्स में डिफ्रेंशिएट, डिफ्रेंशिएट किया गया। फिर से this group of classification based on whether the seeds are naked और इनक्लोज्ड इन फ्रूट्स, ठीक है। तो जो सीड्स है यानी कि फेनरोगैम्स, फेनरोगैम्स यानी कि जिसमें सीड है, तो सीड जो है वो फ्रूट के अंदर अवेलेबल है या फिर किसी फ्रूट के अंदर नहीं है, तो उसे दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है, जिम्नोस्पर्म और एंजियोस्पर्म, ठीक है। अब हम जिम्नोस्पर्म की चर्चा करते हैं। जिम्नोस्पर्म टाइप्स ऑफ प्लांट्स क्या होता है कि इसमें जो होता है जिम्नोस्पर्म दो शब्दों से मिलकर बना है, जिम्नो मीन्स नेकेड और स्पर्म मतलब सीड, ठीक है। यानी कि वैसे प्लांट्स जिसके सीड्स नेकेड होते हैं उसे जिम्नोस्पर्म कहा जाता है।
The plant of this group bear naked seeds, ठीक है, इसमें नेकेड सीड्स पाए जाते हैं एंड आर यूजुअली पेरिनियल, यानी कि बहुवर्षीय होते हैं, यानी कि बहुत साल तक ये जिंदा रहते हैं। एवरग्रीन यानी कि हमेशा इसमें पत्तियां मौजूद होती हैं और वुडी होता है, यानी कि इसमें लकड़ी के जैसा स्ट्रक्चर होता है। एग्जाम्पल की बात की जाए तो क्या क्या होता है, पाइंस एंड देवदार्स, ठीक है। अगर एंजियोस्पर्म की बात की जाए तो एंजियोस्पर्म क्या होता है, एंजियो मीन्स कवर्ड, यानी कि वैसे प्लांट्स जिसमें सीड्स कवर्ड होते हैं, ठीक है, जिसमें कवर्ड सीड होंगे उसे क्या कहेंगे, एंजियोस्पर्म कहेंगे। और इसके जो सीड्स होते हैं वह एक स्ट्रक्चर में रहता है जिसे ओवरी कहा जाता है, और यही ओवरी जो होता है बाद में फ्रूट का फॉर्मेशन करता है, ठीक है। ये जो सीड्स होते हैं तो सीड्स में, सीड्स में क्या होता है, एक स्ट्रक्चर होता है जिसे कॉटिलीडन कहा जाता है, ठीक है। सीड्स में एक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसे कॉटिलीडन कहा जाता है। तो कॉटिलीडन को सीड लिप्स भी कहा जाता है। कॉटिलीडन को सीड लिप्स क्यों कहा जाता है? जो सीड होता है, मान लेते हैं कि चना की बात करें तो चना क्या होता है, चना में दो कॉटिलीडन पाया जाता है। आप देख सकते हैं कि चना को अंकुरित करने के लिए हम छोड़ते हैं तो क्या होता है, जब सबसे पहले वो अंकुरित फॉर्म में आता है तो उसमें दो लीव्स का फॉर्मेशन होता है। तो ये जो दो लीव्स का फॉर्मेशन होता है वो इनमें जो दो कॉटिलीडन है उसी से बनता है। तो इसीलिए यह कहा जाता है कि कॉटिलीडन को सीड लीव्स भी कहा जाता है, ठीक है। तो प्रेजेंस ऑफ सीड लीव्स यानी कि नंबर ऑफ कॉटिलीडन्स के आधार पे एंजियोस्पर्म को दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है, मोनोकॉट और डाइकॉट, ठीक है। यानी कि जिसमें एक कॉटिलीडन रहेगा वो मोनोकॉट हो जाएगा और जिसमें दो कॉटिलीडन रहेगा उसे डाइकॉट कहेंगे। जैसे दाल ये सब जो हो गया वो डाइकॉट का एग्जाम्पल है, ठीक है। अब फिर से थोड़ा स्टडी करते हैं कि इसमें क्या क्या हमने स्टडी किया। तो प्लांटी जो किंगडम है, प्लांटी जो किंगडम है इसमें हमने क्या क्या स्टडी किया। प्लांट्स, प्लांट जो होता है उसे दो पार्ट में, दो सब ग्रुप में बांटा जाता है। ऐसे plants do not have differentiated into plant parts, जिसमें रूट स्टेम और लीफ नहीं पाया जाता है और जिसमें रूट स्टेम और लीफ पाया जाता है। तो जिसमें रूट स्टेम और लीफ नहीं पाया जाएगा वो थैलोफाइटा हो गया, और जिसमें रूट स्टेम और लीफ पाया जाता है उसको दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया जाता है without वैस्कुलर टिश्यू और विथ वैस्कुलर टिश्यू, ठीक है। तो जो विदाउट वैस्कुलर टिश्यू होता है वो ब्रायोफाइटा कहलाता है, ठीक है। क्या कहलाता है? ब्रायोफाइटा कहलाता है। और जो विथ वैस्कुलर टिश्यू होता है उसे फिर से दो सब ग्रुप में बांटा जाता है। पहला जो होता है डू नॉट प्रोड्यूस सीड, जिसमें सीड नहीं होता है, और दूसरा जिसमें सीड होता है। तो जिसमें सीड नहीं होता है उसे कहा जाता है टेरिडोफाइटा, ठीक है। और जिसमें सीड पाया जाता है उसे फेनरोगैम्स कहा जाता है, ठीक है। अब ये जो फेनरोगैम्स है, फेनरोगैम्स को फिर से दो पार्ट में डिफ्रेंशिएट किया गया। <clears throat> एक ऐसा जिसमें नेकेड सीड होता है और दूसरा ऐसा जिसमें सीड जो होता है वो फ्रूट के अंदर होता है। तो जिसमें नेकेड सीड होता है उसको जिम्नोस्पर्म कहा जाता है और जिसमें फ्रूट के अंदर सीड अवेलेबल होता है उसे एंजियोस्पर्म कहा जाता है, ठीक है। एंजियोस्पर्म जो होता है उसको फिर से दो भाग में डिफ्रेंशिएट किया गया। पहला जिसमें कॉटिलीडन, जिसमें दो कॉटिलीडन है, और दूसरा जिसमें एक कॉटिलीडन है, जिसे दो, दो कॉटिलीडन है डाइकोट्स, जिसमें एक कॉटिलीडन है मोनोकोट, ठीक है। आगे हम एनिमेलिया के बारे में चर्चा करेंगे, इसे हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसके साथ इस चैप्टर का फर्स्ट पार्ट समाप्त हुआ। थैंक।